नमस्ते, मैं चंद्रशेखर आप सभी को मैं अपने चैनल diligent academy में स्वागत करता हूं। हम लोग बिहार एसएससी के लिए एक मैथ का सीरीज स्टार्ट किए थे, जिसमें हम लोग प्रत्येक दिन बिहार एसएससी में आए हुए मैथ का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन और उस पर आधारित मैथ का क्वेश्चन कर रहे हैं। चलिए आज उस सीरीज में हम लोग आगे की तरफ चलते हैं। इससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूले, ताकि आपको सबसे पहले लेटेस्ट नोटिफिकेशन मिलता रहे। चलिए अब हम लोग क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। देखिए हमारा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। हमारा क्वेश्चन दिया राधा को सोलह सौ अस्सी रुपया क्रय मूल्य वाले बैग पर कितना मूल्य अंकित करना चाहिए ताकि अंकित मूल्य पर सोलह प्रतिशत छूट देने के बाद पच्चीस प्रतिशत लाभ प्राप्त हो सके। हमें क्या निकालना है, अंकित मूल्य निकालना है। अब देखिए हमें क्वेश्चन में क्रय मूल्य दिया हुआ है और हमसे अंकित मूल्य पूछ रहा है। तो देखिए अगर हमें क्रय मूल्य और अंकित मूल्य का रेशियो पता चल जाए तो हमें क्वेश्चन में क्रय मूल्य दिया हुआ है तो हम वहां से अंकित मूल्य बता पाएंगे। तो देखिए हम क्रय मूल्य और अंकित मूल्य का रेशियो कैसे निकाल सकते हैं। एक हमारा कंसेप्ट होता है, एक हमारा कंसेप्ट होता है एमपी बटा CP equal to hundred plus profit percent बटा हंड्रेड माइनस डिस्काउंट परसेंट। अब देखिए हमें क्वेश्चन में डिस्काउंट परसेंट दिया हुआ है और प्रॉफिट परसेंट दिया हुआ है, तो हम यहां से एमपी और सीपी का रेशियो निकाल सकते हैं। यहां हमारा प्रॉफिट क्या दिया हुआ है, हमारा प्रॉफिट दिया हुआ है पच्चीस प्रतिशत और डिस्काउंट क्या दिया हुआ हमारा, डिस्काउंट दिया हुआ है सोलह प्रतिशत। अब देखिए हम यहां से सौ में अगर पच्चीस ऐड करेंगे तो ये हमारा क्या हो जाएगा, एक सौ पच्चीस हो जाएगा, और सौ में से हम सोलह माइनस करेंगे तो ये हमारा क्या हो जाएगा, चौरासी हो जाएगा। यानी यहां से हमारा, यहां से हमारा एमपी बटा एमपी बटा सीपी क्या निकल के आ गया, एमपी बटा सीपी निकल के आ गया एक सौ पच्चीस बटा चौरासी निकल के आ गया। यानी उस बैग का सीपी अगर चौरासी यूनिट होगा तो एमपी कितना होगा, एक सौ पच्चीस यूनिट। उस बैग का सीपी अगर चौरासी यूनिट होगा तो एमपी कितना होगा, एक सौ पच्चीस यूनिट। लेकिन हमें क्वेश्चन में उस बैग का सीपी कितना दिया हुआ है, सोलह सौ अस्सी रुपया दिया हुआ है। उस बैग का हमें सीपी कितना दिया हुआ है, सोलह सौ अस्सी रुपया। यानी इस चौरासी यूनिट का वैल्यू हमें क्वेश्चन में सोलह सौ अस्सी रुपया दिया हुआ है। तो देखिए इस चौरासी में हम कितना से गुना करें ताकि हमारा ये सोलह सौ अस्सी बन जाए। यानी इस चौरासी में अगर हम बीस से गुना करेंगे तो हमारा क्या हो जाएगा, सोलह सौ अस्सी हो जाएगा। यानी एक यूनिट का वैल्यू क्या निकल के आ गया, बीस रुपया निकल के आ गया। तो हम यहाँ से, हम यहाँ से एक सौ पच्चीस यूनिट का वैल्यू निकाल सकते हैं। यानी हम इस एक सौ पच्चीस में बीस से गुना करेंगे तो हमारा आंसर निकल के आ जाएगा। एक सौ पच्चीस में बीस से गुना करेंगे तो ये हमारा क्या हो जाएगा, ये हमारा हो जाएगा पच्चीस सौ रुपया। यानी उस बैग का अंकित मूल्य हमारा क्या निकल के आ गया, पच्चीस सौ रुपया निकल के आ गया। हमारा आंसर क्या निकल के आ गया, पच्चीस सौ रुपया निकल के आ गया। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए हमारा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, हमारा क्वेश्चन दिया एक व्यापारी लागत मूल्य से तीस प्रतिशत अधिक वसूल करता है, नकद अदायगी के लिए वह अपने उपभोक्ता को दस प्रतिशत छूट देता है, तो उसे प्रतिशत निवल लाभ कितना है। हमें क्या निकालना है, नेट प्रॉफिट निकालना है। अब देखिए हमें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, हमें क्वेश्चन में दिया हुआ है कि एक व्यापारी जो है लागत मूल्य से तीस प्रतिशत मूल्य जो है अधिक अंकित करता है और जो नगद भुगतान कर रहा है उसे दस प्रतिशत का डिस्काउंट दे रहा है। यानी पहले जो है, पहले जो है तीस प्रतिशत मूल्य में वृद्धि कर रहा है, उसके बाद जो है जो नगद भुगतान कर रहा है उस पर दस प्रतिशत का डिस्काउंट दे रहा है। तो हम यहां सक्सेसिव लगा के नेट इनकम निकाल सकते हैं। यानी पहले जो है तीस प्रतिशत का वृद्धि कर रहा है, उसके बाद दस प्रतिशत का कमी कर रहा है, प्लस माइनस हमारा क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा।
तीस गुने दस बटा क्या हो जाएगा, सौ हो जाएगा। यहां से हमारा दो जीरो से दो जीरो कट जाएगा, यहां से हमारा क्या निकल के आ जाएगा, प्लस का तीस माइनस दस माइनस हमारा क्या हो जाएगा, तीन हो जाएगा। यहां से हम माइनस करेंगे तो माइनस दस और माइनस तीन क्या हो जाएगा, माइनस तेरह, ये हमारा क्या है प्लस का तीस, यानी यहां से हमारा क्या निकल के आ जाएगा, प्लस का सत्रह निकल के आ जाएगा। यानी यहां से हमारा नेट इनकम क्या निकल के आ गया, सत्रह प्रतिशत निकल के आ गया। नेट इनकम क्या निकल के आ गया, सत्रह प्रतिशत निकल के आ गया। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए हमारा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, हमारा क्वेश्चन दिया ए और बी दो पाइप किसी खाली टंकी को क्रमशः दस घंटा और सोलह घंटा में भर सकते हैं। इसमें से प्रत्येक को एकांतर क्रम में एक घंटा के लिए खोला जाता है। पहले पाइप बी को खोला जाता है, खाली टंकी कितने घंटा में भर जाएगी। हमें क्या निकालना है कि खाली टंकी जो है अगर दोनों को एकांतर क्रम में खोला जाएगा तो कितना घंटा में भर जाएगी। तो हम सबसे पहले सबसे पहले जो यहाँ हमारा समय दिया हुआ है हम उस समय का एलसीएम निकालेंगे। देखिए हमारा समय क्या दिया हुआ है, हमारा समय दिया हुआ है दस घंटा और दूसरा समय क्या दिया हुआ है सोलह घंटा। तो हम सबसे पहले दस और सोलह का हम एलसीएम निकालेंगे। देखिए दस और सोलह का एलसीएम क्या हो जाएगा, दस और सोलह का एलसीएम हो जाएगा अस्सी। दस और सोलह का एलसीएम क्या हो जाएगा अस्सी। हम टंकी की धारिता मान लेंगे अस्सी यूनिट, हम टंकी की धारिता मान लेंगे अस्सी यूनिट। अब देखिए अस्सी यूनिट पानी जब पाइप ए भर रहा है, अस्सी यूनिट पानी जब पाइप ए भर रहा है तो कितना समय लग रहा है, दस घंटा का समय लग रहा है। और जब अस्सी यूनिट पानी पाइप बी भर रहा है तो कितना समय लग रहा है, सोलह घंटा का समय लग रहा है, सोलह घंटा का समय लग रहा है। तो हम यहां से दोनों पाइप का इफिशियंसी निकाल सकते हैं। ए जो है दस घंटा में अगर अस्सी यूनिट पानी भर रहा है तो एक घंटा में कितना भर रहा होगा, आठ यूनिट पानी भर होगा। बी जो है सोलह घंटा में अगर अस्सी यूनिट पानी भर रहा है तो एक घंटा में कितना भर रहा होगा, पांच यूनिट पानी भर रहा होगा। अब देखिए हमें क्वेश्चन में आगे क्या दिया हुआ है कि इनमें से प्रत्येक को एकांतर क्रम में एक एक घंटा के लिए खोला जा रहा है और पहले पाइप बी को खोला जा रहा है, पहले पाइप बी को खोला जा रहा है। तो देखिए पाइप बी को पहले एक घंटा के लिए अगर खोला जाएगा तो एक घंटा में पाइप बी जो है कितना पानी भरेगा, पाइप बी का इफिशियंसी क्या निकल गया पांच यूनिट, यानी पाइप बी जो है एक घंटा में पांच यूनिट पानी भरेगा। अगले एक घंटा ए को खोला जाएगा, अगले एक घंटा ए को खोला जाएगा। अब देखिए ए का इफिशियंसी क्या निकल गया है आठ यूनिट, यानी ए जो है एक घंटा में आठ यूनिट पानी भरेगा, ए जो है एक घंटा में आठ यूनिट पानी भरेगा। अब देखिए अभी तक समय कितना हो गया, अभी तक समय दो घंटा हो गया और पानी कितना भर गया, पानी भर गया तेरह यूनिट। और हमें पानी टंकी के अंदर भरना कितना है, अस्सी यूनिट पानी भरना है। तो देखिए इस तेरह में हम क्या चीज से गुना करें ताकि हमारा अस्सी के करीब आ जाए। तो तेरह में अगर हम छह से गुना करेंगे तो ये क्या हो जाएगा अठहत्तर। हम इस साइड अगर छह से गुना करेंगे तो हमें इस साइड भी छह से गुना करना पड़ेगा, यानी इस साइड छह से गुना करेंगे तो ये हमारा हो जाएगा बारह घंटा, और इस साइड अगर हम छह से गुना करेंगे तो ये हमारा क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा अठहत्तर यूनिट। यानी बारह घंटा में अठहत्तर यूनिट पानी भर जाएगा, लेकिन हमें भरना कितना है अस्सी यूनिट, यानी अभी भी अभी भी दो यूनिट भरना बाकी रह गया। अब देखिए बारहवें घंटा कौन आया होगा, बारहवें घंटा ए आया होगा, यानी अब कौन आएगा, अब जो है बी आएगा। अब कौन आएगा, बी आएगा। बी जो है एक घंटा में पांच यूनिट पानी भर रहा है तो दो यूनिट पानी भरने में कितना समय लगेगा, बी जो है एक घंटा में पांच यूनिट पानी भर रहा है तो दो यूनिट पानी भरने में कितना समय लग जाएगा, दो यूनिट पानी भरने में दो बटा पांच घंटा का समय लग जाएगा। यानी यहां से हमारा समय क्या निकल के आ जाएगा, यहां से हमारा समय निकल के आ जाएगा बारह सही दो बटा पाँच घंटा, बारह सही दो बटा पाँच घंटा में कितना पानी भर जाएगा, अस्सी यूनिट पानी भर जाएगा। यानी हमारा आंसर क्या निकल के आ गया, हमारा आंसर निकल के आ जाएगा, निकल के आ गया कि बारह सही दो बटा पाँच घंटा में टंकी जो है भर जाएगी। हमारा आंसर क्या निकल के आ गया, बारह सही दो बटा पाँच घंटा। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए हमारा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, हमारा क्वेश्चन दिया ए और बी की मासिक आय का अनुपात चार इस टू पांच है और उनके मासिक व्यय का अनुपात तीन इस टू आठ है। यदि ए की आय बी के व्यय के बराबर हो तो ए और बी की बचत का अनुपात ज्ञात करें। हमें क्या निकालना है, ए और बी के बचत का अनुपात निकालना है। अब देखिए हमें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, हमें क्वेश्चन में ए और हमें क्वेश्चन में ए और बी के मासिक आय का हमें रेशियो दिया हुआ है। हमें जो है इनकम का रेशियो क्या दिया हुआ है, चार इस टू पांच दिया हुआ है। और हमें क्वेश्चन में क्या दिया है, मासिक व्यय यानी एक्सपेंडिचर का हमें रेशियो क्या दिया हुआ है, हमें एक्सपेंडिचर का रेशियो तीन इस टू आठ दिया हुआ है। तो देखिए हमने मान लिया, हमने यहां मान लिया कि ए का जो इनकम है, हमने यहां मान लिया कि ए का जो इनकम है वो चार एक्स है। हमने मान लिया कि ए का इनकम चार एक्स है और बी का जो इनकम है वो क्या है, पांच एक्स है। और हमने यहां मान लिया कि ए का जो खर्च है, एक्सपेंडिचर है, वो तीन वाई है। हमने मान लिया कि ए का जो खर्च है वो तीन वाई है और बी का जो खर्च है वो आठ वाई है। अब देखिए हमें क्वेश्चन में आगे क्या दिया हुआ है, हमें क्वेश्चन में आगे दिया हुआ है कि यदि ए की आय बी के व्यय के बराबर हो, यानी चार एक्स किसके बराबर है, आठ वाई के बराबर है। यानी हम यहां से क्या लिख सकते हैं, चार एक्स किसके बराबर है, आठ वाई के बराबर है। अब देखिए चार से हम आठ को काटेंगे, ये दो बार में जाएगा, यानी यहां से हमारा एक्स बटा वाई क्या निकल के आ जाएगा, दो बटा एक निकल के आ जाएगा। यानी एक्स का वैल्यू अगर दो यूनिट होगा तो वाई का वैल्यू क्या होगा, एक यूनिट। अब देखिए हम यहाँ एक्स और वाई का वैल्यू पुट करेंगे, हम यहाँ एक्स और वाई का वैल्यू पुट करेंगे, हम यहाँ एक्स और वाई का वैल्यू पुट करेंगे। देखिए एक्स के जगह अगर हम दो पुट करेंगे तो ये हमारा क्या हो जाएगा, आठ हो जाएगा। और हम यहाँ अगर एक्स के जगह दो पुट करेंगे तो ये हमारा क्या हो जाएगा, दस हो जाएगा। अब देखिए वाई के जगह अगर हम एक पुट करेंगे तो ये हमारा क्या हो जाएगा, तीन हो जाएगा। और हम यहाँ एक पुट करेंगे तो ये हमारा क्या हो जाएगा, आठ हो जाएगा। अब देखिए यहां से हमें क्या पता चल गया कि ए का आय अगर आठ यूनिट होगा तो उसमें से ए जो है तीन यूनिट खर्च कर रहा होगा, बी का आय अगर दस यूनिट होगा तो बी जो है उसमें से आठ यूनिट जो है खर्च कर रहा होगा। यानी हम यहां से सेविंग निकाल सकते हैं। ए का सेविंग क्या हो जाएगा, पांच यूनिट हो जाएगा, और बी का सेविंग क्या हो जाएगा, दो यूनिट। यानी सेविंग का रेशियो यानी बचत का रेशियो हमारा क्या निकल गया, फाइव इस टू टू निकल के आ गया। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए हमारा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, हमारा क्वेश्चन है किसी गांव की वर्तमान जनसंख्या पंद्रह हजार दो सौ अस्सी है। यदि पुरुषों की संख्या में पच्चीस प्रतिशत की वृद्धि होती और महिलाओं की संख्या में पंद्रह प्रतिशत की वृद्धि होती तो जनसंख्या अठारह हजार चार सौ अट्ठाईस हो जाएगी। गांव में पुरुषों और महिलाओं की वर्तमान जनसंख्या के बीच अंतर ज्ञात करें। हमें क्या निकालना है, गांव में पुरुषों और महिलाओं की वर्तमान जनसंख्या के बीच अंतर निकालना है। अब देखिए हमें क्वेश्चन में वर्तमान जनसंख्या क्या दिया हुआ है, गांव का हमें वर्तमान जनसंख्या दिया हुआ है पंद्रह हजार दो सौ अस्सी दिया हुआ है। और हमें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, हमें क्वेश्चन में दिया हुआ है कि पुरुषों की संख्या में पुरुषों की संख्या में पच्चीस प्रतिशत का वृद्धि हो रहा है और महिलाओं की संख्या में पंद्रह प्रतिशत का वृद्धि हो रहा है। अब देखिए हम इस पच्चीस प्रतिशत को क्या लिख सकते हैं, हम इसे लिख सकते हैं पंद्रह प्रतिशत प्लस का दस प्रतिशत। अब देखिए अगर हम ये मान लें कि पुरुष की संख्या में अगर पंद्रह प्रतिशत का वृद्धि होता और महिला का संख्या में भी अगर पंद्रह प्रतिशत का वृद्धि होता तो गांव का जनसंख्या क्या होता, पंद्रह प्रतिशत से बढ़ जाता। गांव का जनसंख्या क्या होता, पंद्रह प्रतिशत से बढ़ जाता। तो हम इसका अगर पंद्रह प्रतिशत निकालेंगे तो हमें पता चल जाएगा कि गांव का संख्या अगर पुरुष की संख्या भी अगर पंद्रह प्रतिशत से बढ़ता तो गांव का जनसंख्या जो है कितना से बढ़ जाता। पुरुष का संख्या अगर पंद्रह प्रतिशत से बढ़ता और महिला का संख्या अगर पंद्रह प्रतिशत से बढ़ता तो हम यहां से निकाल सकते हैं कि गांव का जो जनसंख्या है वो कितना से बढ़ जाता। यानी हम इसका अगर पंद्रह प्रतिशत निकालेंगे तो हमारा निकल क्या जाएगा, इसका हम पंद्रह हजार दो सौ अस्सी का अगर हम पंद्रह प्रतिशत निकालेंगे तो हमारा निकल क्या जाएगा। अब देखिए यहाँ से हमारा एक जीरो से एक जीरो कट जाएगा, हम इसे पाँच से काटेंगे, ये पाँच से तीन बार में जाएगा, ये पाँच से दो बार में, ये दो से कितने बार में जाएगा, सात बार में, दो से चला जाएगा छः बार में, चार बार में। हम यहाँ गुना करेंगे तो यहाँ हमारा क्या हो जाएगा, गुना करेंगे तो बारह के दो हाथ में एक, अट्ठारह एक उन्नीस हाथ में एक, इक्कीस और एक क्या हो जाएगा, बाईस हो जाएगा। यानी गांव की जो जनसंख्या है वो बाईस सौ बानवे से बढ़ जाता। लेकिन हमें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, हमें क्वेश्चन में दिया कि पुरुष की जो संख्या है वो पच्चीस प्रतिशत से बढ़ रहा है और महिला का जो संख्या है वो पंद्रह प्रतिशत से बढ़ रहा है, जिसके कारण गांव की जनसंख्या कितना हो जा रहा है, अट्ठारह हजार चार सौ अट्ठाईस हो जा रहा है। यानी गांव का जो जनसंख्या है वो कितना से बढ़ रहा है, अट्ठारह हजार चार सौ अट्ठाईस में से हम माइनस करेंगे पंद्रह हजार दो सौ अस्सी, पंद्रह हजार दो सौ अस्सी ये हमारा कितना हो जाएगा, ये हमारा हो जाएगा तीन हजार एक सौ अड़तालीस हो जाएगा। यानी तीन हजार एक सौ अड़तालीस से बढ़ रहा है। लेकिन अगर हम ये ले रहे हैं कि पुरुष का जो संख्या है वो पंद्रह प्रतिशत से बढ़ रहा है तो गांव का जो जनसंख्या है वो कितना से बढ़ रहा है, बाईस सौ बानवे से बढ़ रहा है। यानी कितना जो है कम से बढ़ रहा है। हम इसमें से अगर माइनस करेंगे, हम इसमें से माइनस करेंगे तो ये हमारा कितना हो जाएगा, हम इकतीस सौ अड़तालीस में से अगर बाईस सौ बानवे माइनस करेंगे तो हम तीन हज़ार में से बाईस सौ बानवे अगर माइनस करेंगे तो ये हमारा कितना हो जाएगा, सात सौ आठ हो जाएगा। और यहाँ हमारा कितना है, एक सौ अड़तालीस है, यानी ये हमारा क्या हो जाएगा, आठ सौ छप्पन हो जाएगा। ये हमारा क्या हो जाएगा, आठ सौ छप्पन हो जाएगा। अब देखिए हम अगर पुरुष का दस प्रतिशत कम बढ़ा रहे हैं, पुरुष का दस प्रतिशत कम बढ़ा रहे हैं, जिसके कारण गांव का जो जनसंख्या है वो आठ सौ छप्पन से कम बढ़ रहा है। यानी यहां से हमारा क्या पता चल गया कि पुरुष का दस प्रतिशत, पुरुष का जो दस प्रतिशत है वो किसके बराबर है, आठ सौ छप्पन के बराबर है। यानी हम यहां से पुरुष का सौ प्रतिशत निकाल सकते हैं। पुरुष का सौ प्रतिशत क्या हो जाएगा, हम इस दस में अगर दस से गुना करेंगे तो हमारा क्या हो जाएगा, सौ हो जाएगा। तो हम इस साइड भी दस से गुना करेंगे, यानी पुरुष का सौ प्रतिशत हमारा क्या हो जाएगा, आठ हजार पांच सौ साठ हो जाएगा। गांव में हमें यह पता चल गया कि वर्तमान में पुरुष का संख्या कितना है, आठ हजार पांच सौ साठ है। तो हम यहां से गांव में वर्तमान में महिला का संख्या निकाल सकते हैं। हमें जो है गांव का टोटल जनसंख्या कितना दिया हुआ है, पंद्रह हजार पंद्रह हजार दो सौ अस्सी दिया हुआ है। तो हम इसमें से अगर पुरुष का संख्या माइनस करेंगे तो महिला का संख्या निकल के आ जाएगा। यानी पुरुष का संख्या कितना है, आठ हजार पाँच सौ साठ है। तो हम इसमें से माइनस करेंगे तो ये हमारा कितना हो जाएगा, ये हमारा हो जाएगा, माइनस करेंगे तो ये हमारा हो जाएगा जीरो जीरो, ये क्या है आठ है, आठ में से छः हो जाएगा, दो हो जाएगा।
दो हो जाएगा, ये हमारा हो जाएगा बारह, बारह में से पाँच जाएगा, ये कितना हो जाएगा सात हो जाएगा। ये हमारा कितना हो जाएगा चौदह, चौदह में से आठ जाएगा, ये हमारा कितना हो जाएगा छः हो जाएगा। यानी हमें ये पता चल गया कि गांव में वर्तमान में पुरुष कितना है आठ हज़ार पाँच सौ साठ है और गांव में वर्तमान में महिला कितना है छः हज़ार सात सौ बीस है। तो हमसे जो है इनका अंतर पूछ रहा है, हमसे इनका अंतर पूछ रहा है, तो अंतर कितना हो जाएगा, अंतर कितना हो जाएगा, हम यहाँ अगर माइनस करेंगे तो यहाँ से हमारा अंतर क्या निकल के आ जाएगा, अंतर हो जाएगा जीरो। हम छः में से अगर दो माइनस करेंगे तो ये हमारा क्या हो जाएगा चार हो जाएगा। उसके बाद हम यहाँ अगर माइनस कर ले पंद्रह में से अगर सात माइनस करेंगे तो ये हमारा क्या हो जाएगा आठ हो जाएगा। यह हमारा क्या हो जाएगा सात हो जाएगा, सात में से छः हो जाएगा, ये कितना हो जाएगा एक हो जाएगा। यानी हमारा अंतर क्या निकल के आ गया, हमारा अंतर निकल के आ गया अट्ठारह सौ चालीस। अंतर हमारा क्या निकल के आ गया अठारह सौ चालीस निकल के आ गया। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए हमारा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, हमारा क्वेश्चन दिया एक रेलगाड़ी सत्तर किलोमीटर पर घंटा की चाल से एक 150 मीटर लंबे प्लेटफॉर्म को अठारह सेकंड में पार करती है, रेलगाड़ी की लंबाई बताएं। हमें क्या निकालना है, रेलगाड़ी की लंबाई निकालना है। तो देखिए एक हमारा कंसेप्ट होता है कि जब भी कोई रेलगाड़ी किसी प्लेटफॉर्म को पार करती है, किसी पुल को पार करती है या किसी दूसरे रेलगाड़ी को पार करती है, तो उस केस में रेलगाड़ी अपनी लंबाई प्लस की जिसे पार करती है उसकी लंबाई के बराबर दूरी चलती है। अब देखिए यहां हमें क्वेश्चन में क्या दिया कि रेलगाड़ी जो है एक प्लेटफॉर्म को पार करिए, तो यहां चली गई दूरी क्या होगा, रेलगाड़ी की लंबाई प्लस की प्लेटफॉर्म की लंबाई के बराबर होगा। अब देखिए हमें क्वेश्चन में हमें क्वेश्चन में रेलगाड़ी का हमें स्पीड दिया हुआ है, हमें स्पीड क्या दिया हुआ है सत्तर किलोमीटर, सत्तर किलोमीटर पर घंटा, और प्लेटफॉर्म को पार करने का हमें समय दिया हुआ है, हमें समय क्या दिया हुआ है अट्ठारह सेकंड, हमें समय क्या दिया हुआ अट्ठारह सेकंड। अब देखिए हमें स्पीड दिया हुआ है और समय दिया हुआ है, तो हम यहाँ से डिस्टेंस निकाल सकते हैं, और यहाँ से जो हमारा डिस्टेंस निकल के आएगा वो किसके बराबर होगा, ट्रेन की लंबाई और प्लेटफॉर्म की लंबाई के योग के बराबर होगा। अब देखिए यहाँ जो हमारा स्पीड दिया हुआ है किलोमीटर पर घंटा में दिया हुआ है और समय हमारा सेकंड में दिया हुआ है, तो या तो हम इस समय को घंटा में चेंज कर लें या हम इस स्पीड को मीटर पर सेकंड में चेंज कर लें। तो हम इस स्पीड को मीटर पर सेकंड में चेंज कर लेते हैं। मीटर पर सेकंड में चेंज करने के लिए हमें इसमें पाँच बटा अठारह से गुना करना पड़ेगा, तो ये हमारा मीटर पर सेकंड में चेंज हो जाएगा। अब देखिए स्पीड हमारा मीटर पर सेकंड में चेंज हो गया और टाइम हमारा सेकंड में दिया हुआ है, तो हम यहाँ से डिस्टेंस निकाल सकते हैं। डिस्टेंस निकालने के लिए हम इस स्पीड में सत्तर गुने पाँच बटा अट्ठारह में हम गुना करेंगे अट्ठारह सेकंड से, तो हमारा क्या निकल के आ जाएगा, डिस्टेंस निकल के आ जाएगा। यहाँ से हमारा अट्ठारह से अठारह कट जाएगा, हम सत्तर में अगर पाँच से गुना करेंगे तो ये हमारा क्या हो जाएगा तीन सौ पचास मीटर। ये दूरी हमारा जो निकल के आया ये किसके बराबर होगा, ट्रेन की लंबाई और प्लेटफॉर्म की लंबाई के बराबर होगा। अब देखिए हमें क्वेश्चन में प्लेटफॉर्म की लंबाई दिया हुआ है और हमसे ट्रेन की लंबाई पूछ रहा है, और दोनों का लंबाई का योग हमारा क्या निकल गया तीन सौ पचास। यानी हम इस तीन सौ पचास में से तीन सौ पचास मीटर में से अगर हम प्लेटफॉर्म की लंबाई माइनस करेंगे तो हमारा क्या निकल के आ जाएगा, ट्रेन का लंबाई निकल के आ जाएगा। यहां से हमारा ट्रेन का लंबाई क्या निकल के आ जाएगा दो सौ मीटर। हमारा आंसर क्या निकल के आ गया दो सौ मीटर निकल के आ गया। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
देखिए हमारा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, हमारा क्वेश्चन है किसी वस्तु का विक्रय मूल्य एक हजार रुपया है, यदि उसका क्रय मूल्य प्रतिशत लाभ का आधा हो तो वस्तु का क्रय मूल्य कितना होगा। हमें क्या निकालना, वस्तु का क्रय मूल्य निकालना है। तो देखिए हम वस्तु का क्रय मूल्य कुछ मान लेते हैं। देखिए हमने मान लिया कि वस्तु का जो क्रय मूल्य है वो एक सौ रुपया है, वस्तु का जो क्रय मूल्य है एक सौ रुपया है, तो प्रॉफिट क्या हो जाएगा। हमें क्वेश्चन में दिया हुआ है कि वस्तु का जो क्रय मूल्य है प्रतिशत लाभ का आधा है, यानी लाभ कितना हो जाएगा, लाभ जो हो जाएगा टू एक्स प्रतिशत हो जाएगा। और हमें क्वेश्चन में वस्तु का एसपी दिया हुआ है, विक्रय मूल्य हमें कितना दिया हुआ है, एक हजार रुपया दिया हुआ है, विक्रय मूल्य हमें कितना दिया हुआ है, एक हजार रुपया दिया हुआ है। तो देखिए हम यहां से क्या लिख सकते हैं, हम यहां से लिख सकते हैं एक्स का एक्स का सौ प्लस सौ प्लस दो एक्स प्रतिशत अगर हम निकालेंगे तो ये किसके बराबर हो जाएगा, ये किसके बराबर हो जाएगा, ये हो जाएगा एक हजार के बराबर। ये किसके बराबर हो जाएगा, एक हजार रुपए के बराबर हो जाएगा। अब देखिए यहां से हमारा एक द्विघात समीकरण निकल के आएगा, तो हम इस द्विघात समीकरण से x का वैल्यू निकाल सकते हैं या हम यहां इसे ऑप्शन से सॉल्व कर सकते हैं। देखिए अगर हम x के जगह अगर हम x के जगह 200 रख ले, अगर हम x के जगह अगर 200 रख लें तो यहाँ हमारा क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा 200 गुने, ये हमारा क्या हो जाएगा 200 गुने 2 क्या हो जाएगा 400, 400 प्लस 100 क्या हो जाएगा हमारा 500, 500 बटा क्या हो जाएगा 100 हो जाएगा, इक्वल टू हमारा क्या हो जाएगा एक हजार रुपया। अब देखिए यहां से हमारा दो जीरो से दो जीरो कट जाएगा, हम 200 में अगर 5 से गुना करेंगे तो यहां से हमारा क्या निकल के आ जाएगा एक हजार रुपया इक्वल टू हमारा क्या निकल के आ जाएगा एक हजार रुपया निकल के आ जाएगा। यानी यहां से हमारा x का वैल्यू क्या पता चल गया ऑप्शन से, ऑप्शन ए यानी 200 पता चल गया। हमारा आंसर क्या निकल के आ गया दो सौ रुपया निकल के आ गया। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए हमारा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, हमारा क्वेश्चन है दो संख्याओं में अंतर चौदह तथा उनका योग बीस है, उनका गुणनफल क्या होगा। हमें क्या निकालना है, गुणनफल निकालना है। तो हम यहाँ दो संख्या मान लेते हैं, हमने मान लिया कि एक हमारा संख्या x है और दूसरा संख्या y है, और हम यहाँ x को बड़ा संख्या मान लेते हैं यानी x minus Y, दोनों संख्या का अंतर हमें दिया हुआ है। x minus Y हमें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है चौदह दिया हुआ है, और x plus y, x plus y हमें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है बीस दिया हुआ है। अब देखिए इन दोनों इक्वेशन से हम x और y का वैल्यू निकाल सकते हैं। इन दोनों इक्वेशन को अगर हम ऐड करेंगे तो यहां से हमारा माइनस का y और प्लस का y cut जाएगा, यहां से हमारा क्या हो जाएगा टू एक्स इक्वल टू क्या हो जाएगा चौंतीस हो जाएगा। यहां से हमारा x क्या निकल के आ जाएगा, x निकल के आ जाएगा सत्रह। अब देखिए x का वैल्यू हमें पता चल गया तो हम x का वैल्यू किसी एक इक्वेशन में रखेंगे तो वहां से हमारा y का वैल्यू निकल के आ जाएगा। अब देखिए हम यहाँ अगर x का वैल्यू रख ले तो x का वैल्यू क्या है सत्रह है, अगर हम सत्रह को उस साइड लेके जाएंगे तो प्लस में है तो माइनस में हो जाएगा, यानी बीस में से सत्रह माइनस करेंगे तो यहाँ से हमारा y क्या निकल के आ जाएगा, y निकल के आ जाएगा तीन। अब देखिए x और y का वैल्यू हमारा निकल के आ गया, तो हमसे पूछ क्या रहा है, दोनों संख्या का गुणनफल पूछ रहा है, यानी सत्रह गुने तीन पूछ रहा है। सत्रह गुने तीन करेंगे ये हमारा क्या हो जाएगा इक्यावन हो जाएगा, यानी यहाँ से हमारा आंसर क्या निकल के आ गया इक्यावन निकल के आ गया। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए हमारा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, हमारा क्वेश्चन दिया यदि बी की अपेक्षा ए 25 प्रतिशत अधिक कमाता है तो ए से बी कितने प्रतिशत कम कमाता है। तो हम सबसे पहले इस 25 प्रतिशत को फ्रैक्शन में चेंज करेंगे।
सबसे पहले हम इस 25 प्रतिशत को फ्रैक्शन में चेंज करेंगे, ये हमारा क्या हो जाएगा, एक बटा चार हो जाएगा। अब देखिए हमें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है कि बी की अपेक्षा ए जो है 25 प्रतिशत अधिक कमाता है, यानी हम यहाँ से ए और बी के इनकम का हम रेशियो निकाल सकते हैं। हमें क्वेश्चन में दिया कि बी की अपेक्षा ए जो है 25 प्रतिशत अधिक कमाता है, तो देखिए अगर बी जो है चार यूनिट कमाता होगा तो ए जो है चार पे एक ज्यादा यानी पांच यूनिट कमाता होगा। अब देखिए हमें क्वेश्चन में पूछ क्या रहा है, हमसे पूछ रहा है कि ए से बी कितना प्रतिशत कम कमाता है। ए से बी जो है कितना कम कमा रहा है, एक, किससे, ए से गुने हम सौ करेंगे तो यहां से हमारा परसेंटेज निकल के आ जाएगा। पांच से सौ कितने बार में जाएगा, बीस बार में, यानी यहां से हमारा क्या निकल के आएगा, बीस प्रतिशत। यानी हमारा आंसर निकल के आ गया कि ए से बी जो है बीस प्रतिशत कम कमाता है। हमारा आंसर क्या निकल के आ गया, बीस प्रतिशत निकल के आ गया। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए हमारा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, हमारा क्वेश्चन है छह वर्ष पूर्व ए की आयु बी की आयु से तीन गुनी थी, छह वर्ष बाद ए की आयु बी की आयु का पांच बटा तीन होगी, बी की वर्तमान आयु क्या है। हमें क्या निकालना है, बी की वर्तमान आयु निकालना है। अब देखिए हमें क्वेश्चन में क्या दिया कि छह वर्ष पूर्व ए की आयु बी की आयु की तीन गुनी थी, यानी हम यहाँ से हम यहाँ से छह वर्ष पहले का छह वर्ष पहले का ए और बी के आयु के बीच का हम रेशियो निकाल सकते हैं। छह वर्ष पहले का हम जो है ए और बी के आयु के बीच का हम रेशियो निकाल सकते हैं। देखिए हमने मान लिया कि छह वर्ष पहले ए की आयु अगर तीन यूनिट होगी तो बी की आयु कितना होगी, एक यूनिट होगी। अब देखिए हमें क्वेश्चन में आगे क्या दिया कि छह वर्ष बाद ए की आयु बी की आयु का पांच बटा तीन होगी, यानी हम छह वर्ष बाद का छह वर्ष बाद का भी हम रेशियो निकाल सकते हैं। छह वर्ष बाद का रेशियो क्या हो जाएगा, अगर बी की आयु तीन यूनिट होगी, बी की आयु तीन यूनिट होगी तो ए की आयु क्या होगी, इसका पांच बटा तीन, यानी पांच बटा तीन क्या हो जाएगा, पांच हो जाएगा। अब देखिए हम यहाँ सबसे पहले आयु के बीच का अंतर देखेंगे, क्योंकि दो लोगों के बीच आयु का जो अंतर है वो हमेशा बराबर होता है। अब देखिए हमने मान लिया कि छह वर्ष पहले ए की आयु तीन यूनिट है तो बी की आयु कितना है, एक यूनिट, यानी यहाँ हमारा अंतर क्या हो जाएगा, यहाँ हमारा अंतर हो जाएगा दो यूनिट। अब देखिए छह वर्ष बाद ए की आयु अगर पांच यूनिट है तो बी की आयु कितना है, तीन यूनिट, यानी यहाँ अंतर क्या है, दो यूनिट। अब देखिए यहाँ से हमारा अंतर जो है बराबर निकल के आया। अगर हमारा अंतर बराबर निकल के नहीं आता तो हम ऊपर के अंतर से नीचे वाले रेशियो में और नीचे के अंतर से हम ऊपर वाले रेशियो में गुना करते तो वहां से हमारा अंतर बराबर निकल के आ जाता, लेकिन यहाँ हमारा अंतर बराबर निकल के आया है। अब देखिए हमने मान लिया कि छह वर्ष पहले ए की आयु जो है वो तीन यूनिट है और छह वर्ष बाद ए की आयु कितना है, पांच यूनिट, यानी ए की आयु में कितने का वृद्धि हो गया, ए की आयु में दो यूनिट का वृद्धि हो गया। अब देखिए छह वर्ष पहले बी की आयु कितना है, एक यूनिट, और छह वर्ष बाद बी की आयु कितना है, तीन यूनिट, यानी बी की आयु में भी कितना का वृद्धि हो गया, दो यूनिट का वृद्धि हो गया। अब देखिए वर्ष में कितने का वृद्धि हो रहा है, छह वर्ष पहले और छह वर्ष बाद, वर्तमान से छह वर्ष पहले और वर्तमान से छह वर्ष बाद, यानी वर्ष में कितने का वृद्धि हो रहा है, बारह वर्ष का वृद्धि हो रहा है। वर्ष में कितने का वृद्धि हो रहा है, बारह वर्ष का वृद्धि हो रहा है, यानी यहां से हमारा क्या निकल के आ गया कि दो यूनिट का जो वैल्यू है वो हमारा क्या है, बारह वर्ष है। दो यूनिट का वैल्यू क्या है, बारह वर्ष है, तो हम यहाँ से एक यूनिट का वैल्यू निकाल सकते हैं। एक यूनिट का वैल्यू क्या हो जाएगा, छह वर्ष हो जाएगा। एक यूनिट का वैल्यू क्या हो जाएगा, छह वर्ष हो जाएगा। अब देखिए हमसे पूछ क्या रहा है, बी की वर्तमान आयु पूछ रहा है।
अब देखिए छह वर्ष पहले अगर ए की आयु तीन यूनिट है तो बी की आयु कितना है, एक यूनिट है, और एक यूनिट का वैल्यू हमारा क्या निकल गया है, छह वर्ष। एक यूनिट का वैल्यू हमारा क्या निकल गया है, छह वर्ष। यानी छह वर्ष पहले बी की आयु कितना होगी, छह वर्ष होगी। तो हम वर्तमान में निकाल सकते हैं, हम वर्तमान में निकाल सकते हैं। वर्तमान में बी का आयु क्या हो जाएगा, वर्तमान में बी की आयु हम इस छह वर्ष में अगर छह वर्ष ऐड कर देंगे तो हमारा आंसर निकल के आ जाएगा। छह वर्ष में अगर हम छह वर्ष ऐड कर देंगे तो हमारा आंसर निकल के आ जाएगा। यहां से हमारा आंसर क्या हो जाएगा, बारह वर्ष। यानी वर्तमान में बी का आयु कितना हो जाएगा, बारह वर्ष हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। अगर क्लास अच्छा लगे तो क्लास को लाइक करिएगा, अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और क्लास को अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। चलिए बाय बाय।